Hello everyone, Management Mantra के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे service marketing challenges and solutions कि service marketing में क्या क्या challenges होते हैं और उसके क्या सॉल्यूशन है। तो फर्स्ट आता है लेक ऑफ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, या बोला जाए तो इंटेंजिबिलिटी, सेकंड है पेरिसेबिलिटी, थर्ड है वेरिएबिलिटी, फोर्थ है इनसेपरेबिलिटी। ये फोर मेन challenges होते हैं, उसके अलावा भी challenges है। उसमें आता है not able to set a goal, next आता है not able to create a marketing plan, not able to find the right audience, next आता है not able to deal with negative online review. तो इन सभी को डिटेल में देखने से पहले कॉर्नर आई बटन पर क्लिक करके आप service marketing की प्लेलिस्ट देख सकते हैं, जिसके अंदर आप service marketing से रिलेटेड डिफरेंट टॉपिक्स पे वीडियो देखेंगे और डिस्क्रिप्शन में मैनेजमेंट और कॉमर्स से रिलेटेड डिफरेंट सब्जेक्ट के वीडियो के प्लेलिस्ट का लिंक अवेलेबल है, आप वहां से देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो जो ये service marketing के challenges है और सॉल्यूशन है, हम इनको डिटेल में देखते हैं। तो फर्स्ट आता है इंटेंजिबिलिटी, या बोला जाए तो लेक ऑफ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स। जो भी services होती है, जो भी आप सेल कर रहे हैं वो इंटेंजिबल, उसमें कोई भी फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट नहीं होता है। तो services को देखना, स्टोर करना, रखना, ये थोड़ा डिफिकल्ट होता है किसी भी services को परचेज करने से पहले। तो इसका सॉल्यूशन है कि आप इसमें कस्टमर को इन्वॉल्व करें, उनकी हेल्प करें कि वो positive word of mouth publicity करें आपकी। मतलब एक सर्विस अगर किसी ने यूज़ किया तो वो दूसरे को भी आपके बारे में बताएं। ये marketing स्ट्रेटेजी आपको हेल्प करेगी कि कैसे आप आपकी services के लिए पॉजिटिव एक्सपीरियंस लोगों का ला सकते हैं, कैसे आप कंज्यूमर का ट्रस्ट बूस्ट कर सकते हैं या उसकी सेल्स को बूस्ट कर सकते हैं, कैसे आप सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के टूल्स को यूज़ कर सकते हैं जो कि आपको हेल्प करेगा लार्ज नंबर में आप आपकी प्रेजेंस को ऑनलाइन भी बता सकते हैं। मतलब आप services को लोगों के थ्रू और अच्छी तरीके से और इजीली प्रमोट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है पेरिसेबिलिटी ऑफ services. जो भी services होती है वो पेरिसेबल होती है, मतलब कि आप उनको पर्टिकुलर टाइम पे ही ले सकते हैं, उनको स्टोर नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, आपने किसी होटल में रूम बुक किया तो आपने पर्टिकुलर डेट पे, पर्टिकुलर टाइम पे, किसी वीक में बुक किया होगा। अगर आप उस टाइम पे उस सर्विस को लेने नहीं जाते हैं तो वो चली जाती है। ऐसे नहीं कि आपका बुक ही रहेगा, वो ये पॉसिबल नहीं होता है। उस टाइम के लिए जो रूम है वो खाली चले जाएगा। तो जो services होती हैं उनको जिस टाइम पे वो डिलीवर होने वाली है आपको उसी टाइम पे उसको लेना होगा। तो ये एक मेजर चैलेंज है। इसका सॉल्यूशन होता है कि जो भी पीरियड है उसमें लो डिमांड हो, जो भी सर्विस प्रोवाइडर हो वो marketing की स्ट्रेटजी को बनाए ताकि वो जल्दी से जल्दी लोगों को ज़्यादा अट्रैक्ट कर सके। इसमें इंक्लूड होता है लाइक लॉयल्टी रिवॉर्ड्स, डिस्काउंट्स और प्रोमोज। मतलब जो सर्विस जिस टाइम पे अगर उसको चाहिए तो वो ले सकता है और इजीली ले सकता है और आपकी services वेस्ट भी नहीं जाएगी। अगर होटल रूम किसी का बुक नहीं होता है पर्टिकुलर डे में आपका, तो आपका क्या होता है, खर्चा तो लगता है और होटल रूम खाली जाता है। तो उससे बेटर है कि आप कुछ डिस्काउंट चला के उसको दे सकते हैं। नेक्स्ट आता है वेरिएबिलिटी। मेजर चैलेंज होता है services का कि जो भी services होती है आप उनको परचेस करते हैं तो वो हर टाइम आपको सेम क्वालिटी नहीं देगी, हर बार वो डिफरेंट होती है। तो जो सर्विस क्वालिटी है, क्या आप ऑफर कर रहे हैं services को, इसमें कोई भी साइकोलॉजिकल क्लिनिक हो सकता है। फॉर एग्जांपल कि कितने नंबर ऑफ थेरेपिस्ट है, तो जो आपके थेरेपिस्ट होंगे वो हर साल हर ईयर सेम एक्सपीरियंस वाले नहीं होंगे, कुछ आएंगे कुछ जाएंगे। तो हर बार जो आपकी सर्विस होगी या वो किस तरीके से क्लाइंट को हैंडल कर रहे हैं वो डिफरेंट होगा। तो जो services होती है वो आपको हमेशा चेंज मिलती है, ये इसका मेजर चैलेंज होता है। तो इसका सॉल्यूशन होता है कि आप जितने भी लोगों को आपकी services देने के लिए रखते हैं, जो भी आपके एम्प्लॉयज होते हैं, आप उनको प्रॉपर तरीके से ट्रेनिंग प्रोवाइड करें, उनके एफर्ट्स को, तो आप देख सकते हैं कि services को कैसे बिना वेरिएशन के साथ या कम वेरिएशन के साथ, कम डिफरेंस के साथ सेम तरीके से डिलीवर किया जा सकता है। इसमें यूजुअली इंक्लूड होता है ट्रेनिंग सेशंस, marketing के टूल्स, डिटेल ऑपरेशनल गाइडलाइंस और पर्सोनल्स। तो हम हर बार देखें कि जितने भी लोग हैं उनको हर बार हर टाइम पे कम से कम डिफरेंस के साथ सेम क्वालिटी डिलीवर की जा सके। नेक्स्ट आता है इनसेपरेबिलिटी। जो भी services होती है उनको सेपरेट नहीं कर सकते। जो उनका कंजप्शन और प्रोडक्शन होता है, मतलब जो services दे रहा है और जो services ले रहा है, उन दोनों को एक साथ आना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको मूवी देखने जाना है पर्टिकुलर टाइम पे, तो आपने टिकट बुक किया है ऑनलाइन, तो जब भी उस जिस टाइम पे आपका टिकट बुक किया आपको उस टाइम पे थिएटर में जाना होगा, वॉच करना होगा। तो क्या होता है कि जो भी सर्विस प्रोवाइड कर रहा हो, जो भी सर्विस ले रहा है, वो दोनों को एक साथ में रहना होगा, उनको अलग नहीं किया जा सकता है। ये कुछ प्राइमरी challenges थे। इसके अलावा भी इसके challenges होते हैं। तो उसमें फर्स्ट है not able to set a goal. जो भी आपकी services है उसमें आपने गोल को सेट नहीं किया कि आपको किस गोल को अचीव करने के लिए services प्रोवाइड करनी है। अगर आपको पता ही नहीं कि आप services क्यों दे रहे हैं, आपका क्या गोल है, क्या ऑब्जेक्टिव है, तो आप सही तरीके से अच्छी services डिलीवर नहीं कर सकते। तो इसमें आपको मेनली गोल को सेट करना है, आपको देखना है कि कैसे आप पर्टिकुलर गोल को सेट करके और उसके लिए काम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल सैलून, जिसने नया सैलून स्टार्ट किया है, उनका प्राइमरी गोल है कि वो कस्टमर को अवेयर करे कि उनका बिजनेस है, तो वो सोशल मीडिया के थ्रू या स्ट्रेटजीज के थ्रू बता रहे हैं लोगों को कि वो जो पुराने सैलून्स थे तो वो सैलून नए कस्टमर को अट्रैक्ट कर सकता है ज़्यादा डिस्काउंट दे के और ज़्यादा कस्टमर को बुला सकता है। तो मेनली उसको ये था कि वो नई स्ट्रेटजी के थ्रू ज़्यादा कस्टमर को अट्रैक्ट कर सके। तो इसके लिए इसका सॉल्यूशन होता है कि आप आपकी इम्प्रूव करें ब्रांड अवेयरनेस को, लोगों को और ज़्यादा अवेयर करें आपकी ब्रांड के बारे में, जनरेट करें लीड को कि आप कैसे और लोगों को अपने बारे में बता सकते हैं, लोगों को अवेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है इंक्रीज वेबसाइट ट्रैफिक। आपकी जो पर्टिकुलर वेबसाइट है उस पर आप ट्रैफिक इंक्रीज करें, आप उसके लिए कुछ पेड एडवर्टीजमेंट चला सकते हैं जिससे ज़्यादा लोग आपकी वेबसाइट पे विजिट करने आए। फिर नेक्स्ट आता है एक्वायरिंग न्यू कस्टमर। आप नए कस्टमर को अट्रैक्ट करें। आप उसके अलावा भी डिफरेंट सोशल मीडिया वेबसाइट का यूज़ कर सकते हैं, उसमें भी एडवर्टीजमेंट चला सकते हैं, उसमें आपके डिस्काउंट्स या फिर कुछ और प्रोग्राम चला के लोगों को और नए तरीके से अट्रैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है इंप्रूव कस्टमर वैल्यू, कि आप कस्टमर की वैल्यू को कैसे इंप्रूव करेंगे, मतलब उनको कितनी अच्छी services आप प्रोवाइड कर रहे हैं। मेनली जब आपने गोल सेट नहीं किया तो आपको गोल सेट करना है और ये सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना है, जिनके तरीके से कि आप ब्रांड के अवेयरनेस को बढ़ाएं, जनरेट करें लीड, वेबसाइट ट्रैफिक को बढ़ाएं, नए कस्टमर को लाएं और कस्टमर की वैल्यू को इंक्रीज करें। नेक्स्ट आता है not able to create a marketing plan. Another major challenge होता है service marketing का कि उन्होंने marketing का प्लान नहीं बनाया है, मतलब उन, उनको नॉलेज ही नहीं है कि उनको पर्टिकुलर services की marketing करनी है, प्रॉपर तरीके से वो कैसे कर सकते हैं, उनके लिए उसने प्लान नहीं बनाया, उसको सेट नहीं किया, उसको कैसे एग्जीक्यूट करेंगे, ट्रैक करेंगे डिफरेंट marketing की स्ट्रेटजीज को। तो स्पेसिफिक बिजनेस गोल को अचीव करने के लिए उनको पहले marketing के प्लान को बनाना है, डिस्कस करना है उनकी टीम के साथ कि वो किस marketing प्लान को बनाएंगे और कैसे उनका जो गोल है उसको कैसे अचीव करेंगे। तो उसके लिए उनको प्लान बनाना है, स्ट्रेटजीज बनानी होगी ताकि वो पर्टिकुलरली अपने बिजनेस को सही तरीके से चला सके। इसका सॉल्यूशन होता है कि डिफाइन करना पड़ेगा उनको बिजनेस का objective, identify target audience, prepare marketing budget और सिलेक्ट marketing स्ट्रेटजी। मतलब service marketing का पहले आपको प्लान बनाना है, पर्टिकुलरली आपका क्या ऑब्जेक्टिव। फॉर एग्जांपल अगर आपने स्कूल खोला है तो आपको कितने लोगों को एजुकेट करना है, लोगों का एडमिशन करना है, किस टाइप के आप एजुकेशन देंगे, वो आपका ऑब्जेक्टिव हो सकता है। फिर आप आइडेंटिफाई करते हैं कि आपने हो सकता है प्ले स्कूल खोला हो, तो इसमें आपने आइडेंटिफाई किया कि आपका जो टारगेट ऑडियंस है वो क्या है, किड्स है। फिर प्रिपेयर marketing बजट, इसमें आपने marketing का बजट बनाया कि आप कितना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, आपके पास कितना मनी है, आप कैसे लोगों को अट्रैक्ट करेंगे या कितने किड्स के पास जा सकते हैं, उनके पेरेंट्स से मिल सकते हैं या उनका एडमिशन करवा सकते हैं। फिर सिलेक्ट करेंगे marketing की स्ट्रेटेजी को। आप marketing की क्या डिफरेंट स्ट्रेटेजीज को अप्लाई करते हैं, मतलब पर्सनल सेलिंग एक तो हो गया कि आप सेल्समैन के थ्रू उनके पेरेंट्स से मिल सकते हैं, उसके अलावा भी आप और क्या चीज़ें कर सकते हैं, कौन सी स्ट्रेटेजी को अपना सकते हैं जिससे कि आप ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट कर सकें। तो जब आपने marketing का प्लान नहीं बनाया, एक मेजर चैलेंज है, और फिर उसका सॉल्यूशन है कि आप बिजनेस का ऑब्जेक्टिव सेट करें, टारगेट ऑडियंस को देखें, marketing का बजट बनाएं और marketing की स्ट्रेटजीज को बनाएं। नेक्स्ट आता है not able to find right audience. जो भी service marketing है असेंशियल होता है उसके लिए कि वो अपने टारगेट मार्केट को देखें, राइट ऑडियंस को देखें, जितना भी फंड उनके पास है तो उसको वो marketing में लगाएं और ज़्यादा कस्टमर को अट्रैक्ट करने की कोशिश करें कि क्या उनका टारगेट मार्केट हो सकता है, उसको देखना है, उसको कितने इनकम ग्रुप है, कौन सी इनकम ग्रुप वाले लोग उनके टारगेट मार्केट होंगे, किस एज ग्रुप वाले लोग होंगे, किस टाइप की वो services दे रहे हैं। तो इसमें आप मार्केट सेगमेंटेशन के थ्रू आपके राइट ऑडियंस को सिलेक्ट करते हैं। तो मार्केट रिसर्च में आप राइट ऑडियंस को देखते हैं, कस्टमर की उनके इंटरेस्ट को देखते हैं, उनके लाइक को, डिसलाइक को, उनका क्या परचेसिंग पैटर्न है और कौन सा फैक्टर्स उनको इन्फ्लुएंस करते हैं, ताकि आप जिस टाइप के कस्टमर हैं उनको उस टाइप की services अच्छी तरीके से प्रोवाइड कर सकें। इसमें लार्ज होटल चेन हो सकते हैं, स्टोर के क्या प्रेफरेंस है, तो हम जिस टाइप के कस्टमर को टारगेट कर रहे हैं उनका डेटा लेते हैं ताकि हम राइट ऑडियंस को देख सकें और उनके अकॉर्डिंग आपकी services आप डिलीवर कर सकें। अगर आप आपने ऑडियंस को सिलेक्ट नहीं किया है तो इसका सॉल्यूशन होता है fundamental analysis, customer feedback, use Google and social media analytics. जब आपने service marketing में टारगेट ऑडियंस को नहीं देखा है तो इस टाइम पे बात आती है कि आप आपकी टारगेट ऑडियंस को देखें, फंडामेंटली एनालिसिस करें, मतलब किस एज ग्रुप वाले लोग आपकी टारगेट ऑडियंस है, क्या उनकी इनकम है, क्या उनका प्रोफेशन है, मतलब वो पर्टिकुलरली खुद का बिजनेस चलाते हैं, जॉब करते हैं तो उनकी इनकम कैसी होगी। जो बिजनेस करते हैं लोग वो लग्जरी चीज़ें लेना ज़्यादा पसंद करते हैं, वहीं जो लोग जॉब करते हैं अपनी ज़रूरतों की चीज़ों पे फोकस करते हैं। तो फंडामेंटल एनालिसिस में आप देखेंगे कि किस टाइप की आपकी टारगेट ऑडियंस है, उनकी क्या लोकेशन है, तो आप उनको जान के उस टाइप की services प्रोवाइड कर सकें। इसमें आप कस्टमर का फीडबैक लेते हैं जब भी services देते हैं, ताकि आप services में और इम्प्रूवमेंट कर सकें। मतलब कस्टमर आपको बता के जाता है, आप पर्टिकुलरली फाइव डे के लिए किसी होटल में स्टे के लिए गए थे, उन्होंने लास्ट में आपका फीडबैक लिया तो वहाँ पे क्या प्रॉब्लम्स थी, आपको क्या अच्छा नहीं लगा, वाटर सप्लाई प्रॉपर थी, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई था, टेलीविज़न का कनेक्शन होना चाहिए, फ्री वाईफाई, तो कौन सी services उन्होंने प्रॉपर तरीके से नहीं दिए वो आप उनको फीडबैक में बता सकते हैं, ताकि वो नेक्स्ट टाइम उनकी services में इंप्रूवमेंट कर सकें। इसके अंदर आप गूगल और सोशल मीडिया एनालिटिक्स का यूज़ करते हैं कि कैसे आप गूगल या सोशल मीडिया के थ्रू आपके बिजनेस को और प्रमोट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है not able to deal with negative online reviews. जो भी आपकी services है वो इनटेंजिबल है, उनकी जो क्वालिटी है वो लोगों के कस्टमर के फीडबैक से ही पता चलती है। मतलब services में आप कस्टमर का फीडबैक ही देखते हैं कि लोगों ने उसके बारे में क्या बोला। फॉर एग्जाम्पल कोई स्मॉल बिजनेस है, वो अपने डिजिटल प्रेफरेंस को अच्छी तरीके से बता रहा है, लोग उसके बारे में ऑनलाइन रिव्यू दे सकते हैं गूगल पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे। तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी सर्विस सेक्टर के लिए कि आप उनके ऑनलाइन रिव्यू को देखें। साथ ही में एक मेजर चैलेंज होता है कि जितने पॉजिटिव आप देखते हैं उससे ज़्यादा ही आपको नेगेटिव रिव्यूज़ भी मिलेंगे ऑनलाइन में, जो कि सेटिस्फैक्ट्री नहीं रहते, मतलब आपको सेटिस्फेक्शन नहीं प्रोवाइड करेंगे। लोग नेगेटिव भी बहुत ज़्यादा लिखते हैं किसी भी पर्टिकुलर बिजनेस के बारे में, जो कि आपके बिजनेस पे इम्पैक्ट डालते हैं। तो जो भी बिजनेस है वो रीड करते हैं, सारे रिव्यूज़ को देखते हैं कि क्या असेंशियल डील्स है, जो भी नेगेटिव रिव्यू है उनको कैसे रिस्पॉन्सिबल है प्रोफेशनली। इसमें बहुत सारे ऑनलाइन रिव्यू मैनेजमेंट के सॉफ्टवेयर चलते हैं, आप ट्रैक कर सकते हैं ऑनलाइन रिव्यू को गूगल पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, और आप आपके इंटरेक्शन को और अच्छा बना सकते हैं कस्टमर रिव्यू के थ्रू। फॉर एग्जाम्पल जब भी आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं तो आप किसी प्रोडक्ट को लेने से पहले क्या करते हैं, उनका रिव्यू देखते हैं कि लोगों ने उस प्रोडक्ट के बारे में क्या बोला है। अगर उसके बारे में नेगेटिव होगा तो आप उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को नहीं परचेस करेंगे, पर अगर उसके बारे में पॉजिटिव होता है तो आप परचेस करते हैं। तो कोई भी बिजनेस ये नेगेटिव रिव्यू वाले चैलेंज को फेस कर रहे हैं तो इसका सॉल्यूशन होता है कि listen and analyse the problem, check the authenticity of review, response intensity in positive way, make improvement in the services. तो आपको ऑनलाइन रिव्यू को मैनेज करना पड़ेगा, आपको प्रॉब्लम को देखना है कि क्यों लोग आपके बारे में नेगेटिव लिख रहे हैं, उनको एनालाइज करें, उन रिव्यू को देखें कि वो सही लोगों ने आपके बारे में लिखा है। हो सकता है कि आपका कॉम्पिटिटर भी आपके बारे में नेगेटिव लिखे, तो आपको उसकी ऑथेंटिसिटी को चेक करना है कि जिनने भी रिव्यू लिखा है वो सही लिखा है, लोग कितना पॉजिटिव तरीके से किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्स दे रहे हैं। और फिर जो services आपकी नेगेटिव है या अच्छी नहीं है जिनमें आपको इम्प्रूवमेंट करना है उनको आपको services में इम्प्रूव करना पड़ेगा, उसकी क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट करना पड़ेगा, तभी आप आपके नेगेटिव रिस्पॉन्स को कम कर सकते हैं। तो service marketing के challenges और solution के इस वीडियो में आपने पढ़ा लेक ऑफ फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स या इंटेंजिबिलिटी, सेकेंड है पेरिसेबिलिटी, थर्ड है variability, inseparability, not able to set a goal, not able to create a marketing plan, not able to find right audience, not able to deal with the negative online review. Video अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.